आप सभी लोगों ने देखा होगा कि अभी जो केंद्र सरकार के द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक 2021 लाया गया है, इसको देखकर आपने देखा होगा कि अरविंद केजरीवाल जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हो, इनके द्वारा या इनके एक पार्टी के और कर, कर, कार्यकर्ता हैं उनके द्वारा विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है इस बिल का। और भी कई पार्टियां इस विरोध में खड़ी हुई हैं, इस विरोध बिल के विरोध में खड़ी हुई हैं। और आप समझ सकते हैं कि आराम से अगर केंद्र सरकार चाहे तो आराम से इस बिल को पास करवा सकती है, क्योंकि आप जानते हैं कि आराम से उसके पास बहुमत मिल जाता है, क्योंकि एक तरह से आपका लोकसभा में उसके पास बहुमत है, अच्छा खासा है, और वो राज्यसभा में भी एक तरह से व्यवस्था कर लेती है। तो आप लोगों के दिमाग में भी इस तरह के क्वेश्चंस आ रहे होंगे कि इस बिल में आखिर है क्या कि जिसे यहाँ के मुख्यमंत्री साहब को एक तरह से विरोध करना पड़ रहा है। आप समझ रहे हैं। और इसमें एक और पॉइंट कहा जा रहा है, अरविंद केजरीवाल साहब के द्वारा कहा जा रहा है कि अब दिल्ली का ये विधेयक आने के बाद अब दिल्ली में सरकार का मतलब होगा उपराज्यपाल, ना कि मुख्यमंत्री। आप समझ रहे हैं। तो ये भी एक तरह से चिंता का कारण बना हुआ है उनका। आप देखते थे 2018 के पहले भी आप लोगों ने देखा है कि किस तरह से उपराज्यपाल साहब और दिल्ली के जो मुख्यमंत्री साहब हैं इनके बीच रस्साकसी चलती रहती थी। आप समझ रहे हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का निर्णय के आने के बाद एक तरह से इनकी शक्तियों का निर्धारण कर दिया गया था। दोनों लोगों की जो भी एक तरह से व्यवस्थाएं थी क्लियर हो चुकी थी। तब से आप देख रहे थे ठीक ठाक काम चल रहा था। लेकिन एक केंद्र सरकार ने एक विधेयक लाकर फिर से समस्या खड़ी कर दी है। और याद रखिए, विधेयक का मतलब होता है जब कोई प्रस्ताव आपका एक तरह से राज्यसभा में आए या लोकसभा में रहता है तब तक उसे विधेयक कहते हैं। जैसे ही इसे राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, यानी कि राष्ट्रपति साहब के सिग्नेचर होते हैं, वो अधिनियम में बदल जाता है। ठीक है, तो एक बार आप लोग दिल्ली को देख लीजिए, तो ये आपको देखने को मिलेगी दिल्ली। ठीक है, हमारी राष्ट्रीय राजधानी भी है। और याद रखिए दिल्ली से आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है और हरियाणा की। और आप लोगों को ये मालूम भी होना चाहिए कि आप देखिए कि अभी वर्तमान में आपके 28 राज्य हैं, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिनमें देखेंगे आप लोग 8 केंद्र शासित प्रदेशों में से 3 केंद्र शासित प्रदेशों में आपकी विधानसभा की व्यवस्था की गई है, जिसमें आपका जम्मू कश्मीर है, दिल्ली है, और आप लोग देखेंगे यहाँ आप लोग पुडुचेरी है, यहाँ विधानसभा होती है। ठीक है, और बाकी राज्यों में देखेंगे केंद्र शासित प्रदेशों में आपको प्रशासक नियुक्त किए जाते हैं, वहाँ कोई विधानसभा नहीं होती है। ठीक है, चलिए इस पॉइंट, इस आर्टिकल को हम लोग देख लेते हैं कि हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक 2021 यानी कि 2021 जारी किया गया है, प्रस्तावित किया गया है। केंद्र सरकार इस विधेयक के माध्यम से राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के प्रशासन को चलाने से संबंधित कानून में संशोधन करना चाहती है, जो दिल्ली के प्रशासनिक ढांचे के क्रियान्वयन पर सर्वोच्च न्यायालय के निर्णयों द्वारा दी गई व्याख्या को प्रभावित करता है।
आप समझ रहे हैं, जो न्यायालय ने, सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था उसके विरोध में ये कहा जा रहा है कि ये बिल लाया गया है। समझ रहे हैं आप लोग। हालांकि कई संवैधानिक विशेषज्ञों का मानना है कि प्रस्तावित विधेयक न्यायालय द्वारा दी गई व्याख्या के प्रतिकूल है और उनके अनुसार यदि विधेयक का कानून बन जाता है तो यह नियुक्त उपराज्य, उपराज्यपाल यानी कि एलजी की अपेक्षा चुनी सरकार की स्थिति को अधिक मजबूत करने के न्यायालय के प्रयासों को पूरी तरह से कमजोर कर देगा। आप समझ सकते हैं कि यानी कि आप समझिए कि अरविंद केजरीवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं तो उन्हें जनता ने चुना है और आप समझिए उन्होंने काम किया है और आप भी इसके एक तरह से गवाह होंगे कि अगर आपने दिल्ली के स्कूलों के बारे में सुना हो तो आपने देखा होगा कि दिल्ली के स्कूलों की हालत प्राइवेट स्कूलों से बेहतर है। आप समझ रहे हैं, हॉस्पिटल की हालत देख सकते हैं आप लोग, सरकारी हॉस्पिटलों से बेहतर है। आप देखिए प्राइवेट हॉस्पिटलों की टक्कर दे रही हैं, समझ रहे हैं आप लोग। तो आप समझिए कि एक तरह से अगर मुख्यमंत्री साहब कोई काम नहीं करते हैं तो अगली बार उनकी पार्टी को वोट नहीं दिए जाएंगे। लेकिन आप समझिए कि उपराज्यपाल साहब अगर बीच में अड़गा लगाएं या मुसीबतें खड़े करें तो देखिए जनता उपराज्यपाल साहब का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी, क्योंकि उन्हें चुनाव नहीं लड़ना पड़ता है, उन्हें चुनाव जीत कर नहीं वहाँ उपराज्यपाल बनना होता है, उन्हें तो आप देखते हैं केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त कर दिया जाता है। आप समझ रहे हैं। तो जनता के प्रति जवाबदेही कौन रखता है? वहाँ का मुख्यमंत्री, समझ रहे हैं। और मुख्यमंत्री एक तरह से आप सोचिए कि उस पर पाबंदियां लगाई जाएं तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति बन सकती है। प्रस्तावित संशोधन की अगर बात करें, इसमें क्या क्या प्रस्ताव है? सरकार की परिभाषा में बदलाव। प्रस्तावित विधेयक में सरकार के सभी संदर्भों का अर्थ कार्यकारी मंत्रिपरिषद के बजाय उपराज्यपाल में निहित होने का उल्लेख किया गया है। यानी कि बाकी राज्यों की तुलना में आप या बाकी राज्यों की बजाय आप लोग देखेंगे यहाँ उपराज्यपाल को शक्तियों की दे, दे देने की बात की जा रही है और बाकी राज्यों में आप देखेंगे मुख्यमंत्री साहब मेन सरकार होती है, समझ रहे हैं, वास्तविक शक्ति उन्हीं के पास होती है। एलजी की शक्तियों के विस्तार की अगर हम बात करें, यानी कि उपराज्यपाल साहब की बात कर रहा हूं, या विशिष्ट मामलों में निर्वाचित सरकार को एलजी से परामर्श लेने के लिए उपराज्यपाल की शक्तियों का विस्तार करता है और इसके अलावा इस प्रकार के मामलों को एक सामान्य या विशिष्ट आदेश के माध्यम से परिभाषित करने का उत्तरदायित्व उपराज्यपाल की शक्तियों में निहित किया गया है। कमजोर विधानसभा, यह विधेयक विधेयक विधानसभा को दिन प्रतिदिन के प्रशासन हेतु अपनी समितियों के लिए नियम बनाने से रोककर उसकी शक्तियों को कमजोर करती है। कहने का मतलब है कि अब विधानसभा के पास ये अधिकार भी नहीं रहेगा कि वो अपने दिन प्रतिदिन के प्रशासन की सम, जो भी एक तरह से नियम कानून है उन्हें बनाने की शक्ति भी एक तरह से विधानसभा के पास नहीं रहेगी। आप समझ सकते हैं। और इसमें एक और पॉइंट रखा गया है, ठीक है, कि अब समझिए अगर विधान दिल्ली विधानसभा का कोई सदस्य नहीं है और वहां उपस्थित नहीं है तो उसके बारे में आप आलोचना भी नहीं कर पाएंगे। आप समझ रहे हैं।
और आप समझिए कि अगर कोई भी प्रस्ताव हो, अब आपको सीएम यानी कि यहाँ के अरविंद केजरीवाल सीएम साहब को हर प्रस्ताव को उपराज्यपाल को भेजना होगा, उपराज्यपाल की सहमति लेनी होगी, ये भी कहा जा रहा है। ठीक है, अरविंद केजरीवाल के द्वारा इसका विरोध करते हुए ये भी देखा है। दिल्ली शासन संरचना पर सर्वोच्च न्यायालय का क्या निर्णय रहा था, तो इसकी पृष्ठभूमि आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि भारत के संविधान में उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा आपका आर्टिकल दो सौ उनतालीस ए निर्दिष्ट किया गया था। और एक क्वेश्चन कई बार बन चुका है कि दिल्ली को विधानसभा किस आर्टिकल के अंतर्गत दी गई थी, किस संविधान संशोधन के द्वारा कौन सा आर्टिकल जोड़ा गया था। तो याद रखिए उनहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में और इसमें एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया था आर्टिकल दो सौ उनतालीस ए, ठीक है, जिसमें दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश को एलजी द्वारा प्रशासित घोषित किया गया था और जो निर्वाचित विधानसभा की सहायता और परामर्श पर काम करता है। यानी कि आप समझिए कि एलजी के पास अपनी कोई शक्ति नहीं है, वो तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि यहाँ की विधानसभा, निर्वाचित विधानसभा जो फैसले लेगी उसी के परामर्श पर काम करेगा। ठीक है, हालांकि सहायता और परामर्श खंड केवल निर्वाचित विधानसभा के पास राज्य तथा समवर्ती सूची के मामलों से संबंधित है, जबकि सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस और भूमि इसके अपवाद हैं। दिल्ली के मामले में एक और है कि आप देखते हैं राज्य सातवीं अनुसूची में आप देखते हैं, हमारे संविधान में सातवीं अनुसूची में आप देखते हैं कि तीन विषय दिए गए हैं, एक समवर्ती सूची, एक आप देखते हैं संघ सूची और एक है राज्य सूची। आप सभी लोगों को मालूम होगा कि राज्य सूची के जो भी विषय रहते हैं उस पर राज्य सरकारें कानून बनाती हैं और संघ सूची पर आप देखते हैं कि सामान्यतः आपकी जो केंद्र सरकार है वो कानून बनाती है और समवर्ती सूची में आप देखते हैं कि एक तरह से वो कानून बनाते हैं, राज्य सरकार भी उस पर कानून बना सकती है और केंद्र सरकार भी बना सकती है। लेकिन अगर दोनों में टकराव है तो केंद्र सरकार के कानून को मान्यता मिलेगी, यानी कि प्रभावशाली रहेगा केंद्र कानून का कानून। लेकिन दिल्ली के मामले में आप लोग देखेंगे यहाँ सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस और भूमि केंद्र सरकार के अंडर में आते हैं, ना कि राज्य सरकार की, यानी कि दिल्ली सरकार के अंडर में नहीं आते हैं। बाकी जैसे उत्तर प्रदेश को आप लोग ले लीजिए, यहाँ सार्वजनिक व्यवस्था की बात हो, पुलिस की व्यवस्था हो की बात हो या भूमि की बात हो, ये राज्य सरकार के यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार के अंडर में आते हैं। लेकिन दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश है और दिल्ली के अंडर में ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, और बाकी जो भी सब्जेक्ट बचते हैं वो दिल्ली सरकार उन पर कानून बना सकती है, इन तीन को छोड़कर। ठीक है, इसके अलावा आप देखेंगे अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए यह भी संदर्भित करता है कि एलजी को मंत्रिपरिषद की सहायता और परामर्श पर कार्य करना होगा। इसके अतिरिक्त वह राष्ट्रपति द्वारा दिए गए निर्देश को लागू करने के लिए बाध्य होगा। साथ ही अनुच्छेद दो सौ ए एलजी को 23 विभिन्न मामलों पर राष्ट्रपति के साथ मंत्रिपरिषद के मतभेद का उल्लेख करने का अधिकार दिया गया। इस प्रकार एलजी और निर्वाचित सरकार के बीच इस दोहरे नियंत्रण से सत्ता में तनाव पैदा होता है, जिसे वर्ष 2018 में सर्वोच्च न्यायालय के पास भेजा गया था। और आप देखते हैं कि इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने क्या कहा था निर्णय में। चार चार जुलाई 2018 को संवैधानिक पीठ ने अपने फैसले में कहा कि संविधान में एलजी को स्वतंत्र निर्णय लेने की कोई शक्ति नहीं सौंपी गई है, क्योंकि आप समझिए कि सबको ही जानता है कि यानी कि चुनी हुई सरकार के पास शक्ति होती है, ना कि कोई एक तरह से नियुक्त व्यक्ति के पास शक्ति होती है। वरना आप समझ सकते हैं कि लोकतंत्र का मतलब क्या रहेगा, कुछ नहीं। समझ रहे हैं आप लोग। न्यायालय ने स्पष्ट किया है कि राष्ट्रपति को किसी भी मामले में को संदर्भित करने की शक्ति का तात्पर्य प्रत्येक मामले से नहीं है, यानी कि राष्ट्रपति के लिए शहर हर नाम हर मामले को एक तरह से आरक्षित भी नहीं कर सकता है उपराज्यपाल। समझ रहे हैं आप लोग। दूसरे शब्दों में हम कहें तो एलजी राष्ट्रपति के समक्ष किसी भी मामले का उल्लेख नहीं कर सकता है, उसे संवैधानिक निष्पक्षता का को सुनिश्चित करना होगा और इस शक्ति का प्रयोग दुर्लभ स्थितियों में वैध कारणों के आधार पर करना होगा। इस प्रकार प्रत्येक मामले में राष्ट्रपति की सहमति की आवश्यकता नहीं है और इससे उससे परामर्श नियमित या फिर यांत्रिक तरीके की बजाय केवल असाधारण परिस्थितियों में लिया जाना चाहिए। कोई जरूरी है तभी एक तरह से राष्ट्रपति के पास सहमति के लिए भेज सकते हैं, आप समझ रहे हैं। और यहाँ एक और पॉइंट आप लोग याद रखिए, एनसीटी बनाम यूओआई मामले में न्यायमूर्ति चंद्रचूड़ ने वर्ष 2018 में संवैधानिक निष्पक्षता शब्द का उल्लेख किया, जो विधायिका और कार्यकारी कार्यकारी के बीच जांच तथा संतुलन की कुंजी है। और संवैधानिक निष्पक्षता यह सुनिश्चित करती है कि दोनों स्तरों की सरकारें अपने आवंटित क्षेत्रों के भीतर काम करती रहें और क्योंकि बेहद संवैधानिक विश्वास किसी भी कार्य को अंतिम लक्ष्य प्राप्त करने के लिए शक्तियों के वितरण और पृथक्करण पर आधारित है। अब विधेयक के खिलाफ क्या तर्क दिए जा रहे हैं तो आप लोग ये भी देख लीजिए, यानी कि जो इस विधेयक के खिलाफ हैं वो लोग किन बातों का जिक्र कर रहे हैं, कौन सी बातें कह रहे हैं। तो सबसे पहले तो यही कहा जा रहा है कि सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के खिलाफ है ये विधेयक। विधेयक का सार दिल्ली की विधान दिल्ली विधानसभा द्वारा पारित कानून के संदर्भ में सरकार के सभी संदर्भों का अर्थ उपराज्यपाल में निहित होने से है। यानी कि आप समझ सकते हैं कि यहाँ की दिल्ली सरकार का मतलब उपराज्यपाल होगा सीधा सा, आप समझ रहे हैं। इस निर्णय निर्णय के पीछे मार्गदर्शक सिद्धांत का तर्क यह था कि निर्वाचित सरकार की शक्तियों का सीमांकन नियुक्त प्रशासक द्वारा कम नहीं किया जाना चाहिए। विधेयक निर्वाचित प्रतिनिधियों की लगभग सभी शक्तियों का उन्मूलन करता है। इन्हीं पॉइंटों को ध्यान में रखते हुए इसका विरोध किया जा रहा है।
और इस विधेयक में वर्ष 2018 के निर्णय का खंडन किया गया है, जो स्पष्ट करता है कि एलजी के बजाय मुख्यमंत्री सहित मंत्रिपरिषद दिल्ली सरकार की कार्यकारी प्रमुख है। और आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए, मान लीजिए कि आप किसी राज्य में कोई सरकार बना लेता है, कोई पूर्ण बहुमत से जीत के आता है, वहां आप लोग देखते हैं कि केंद्र सरकार एक तरह से राज्यपाल नियुक्त करती है। आप समझिए कि वहां के मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद से ज्यादा शक्तियां अगर राज्यपाल के पास हों तो आप समझ सकते हैं कि लोकतंत्र यानी कि जनता के चुनने का कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा। समझ रहे हैं आप लोग। और फिर आपका है प्रतिनिधि सरकार का रोल बैक। विधेयक में शासनिक शक्ति उपराज्यपाल ने में निहित कर निहित कर चुनी सरकार और एलजी के बीच उत्तरदायित्व के असमंजस को समाप्त करता है। इसके अलावा चुनी हुई सरकार के लिए कार्यकारी कार्यकारी कार्रवाई करने से पहले एलजी की राय की आवश्यकता प्रभावी रूप से निर्वाचित सरकार को शक्तिहीन बना सकती है। इसके अलावा आप देखेंगे विधेयक विधानसभा या उसकी समितियों को दिन प्रतिदिन के प्रशासन के किसी भी मामले पर चर्चा करने या फिर प्रतिनिधि सरकार के रोल बैक के लिए पूछताछ करने के अधिकार को शून्य घोषित करता है। फिर ती, तीसरा इसमें आप देख सकते हैं इसके विपक्ष में तर्क दिया जा रहा है संघीय राजनीति की केंद्रीयता। हाल ही में केंद्र सरकार ने कई कदम उठाए हैं जो कि संघवाद, कृषि विधेयक, धारा 370 के निरसन आदि की भावना को कम करती है। यह विधेयक भारत की संघीय राजनीति को केंद्रीकृत करने की दिशा में एक और उचित कदम है। और हाल ही में जारी की गई रिपोर्ट में कहा गया है कि इस तरह के विधेयक भारत की चुनावी निरंकुशता की अंतर्राष्ट्रीय धारणा को मजबूत कर सकते हैं। आगे की राय क्या हो सकती है इसमें, तो आप लोग ये भी देख लीजिए। संवैधानिक विश्वास के माध्यम से कार्य करना। शीर्ष न्यायालय द्वारा निर्णय में उल्लेख किया गया था कि संविधान में निहित राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे एक सहयोगात्मक संरचना की परिकल्पना करता है, जिसमें केवल संवैधानिक विश्वास के माध्यम से ही काम किया जा सकता है। इस प्रकार इस विधेयक को एक प्रवर समिति के पास भेजा जाना चाहिए और किसी विधेयकों की तरह जल्दबाजी में पारित नहीं किया जाना चाहिए, वरना आप देख रहे हैं कि कृषि कानूनों को जल्दबाजी में एक तरह से पारित करवाना कितना महंगा पड़ रहा है। ना तो वो कृषि कानून लागू हो पा रहे हैं और आप देख रहे हैं कि दिल्ली में किसान कई महीनों से बैठे हुए हैं। आप सोचे कई किसानों की मौत भी हो चुकी है। समझ रहे हैं आप लोग। तो एक तरह से आप लोग कोई भी नियम कानून लाते हैं तो कम से कम जिसके लिए ला रहे हैं उन्हें भरोसे में ले लेना चाहिए। समझ रहे हैं आप। ऐसे मामलों में सर्वसम्मति सुनिश्चित की जानी चाहिए जो संघवाद के साथ साथ सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निर्धारित उस सिद्धांत के उच्च सिद्धांत के अनुरूप हो। फिर आप देखेंगे सब्सिडियरी का सिद्धांत सुनिश्चित करना। सब्सिड सब्सिडियरी राजकोषीय संघवाद का संस्थापक सिद्धांत आवश्यक रूप से उपराष्ट्रीय सरकार को सशक्त बनाता है और इससे केंद्र सरकार को उपराष्ट्रीय सरकारों को अधिक से अधिक शक्तियां आवंटित करने की दिशा में बढ़ना चाहिए। और इस संदर्भ में भारत को दुनिया भर के जकार्ता और सियोल से लेकर लंदन व पेरिस जैसे बड़े मेगापोलिस का अनुसरण करना चाहिए, जहां मजबूत उप राष्ट्रीय सरकारें कार्यरत हैं। और एक बात और आपको बताऊँ, इसीलिए आप देखते हैं कि फ्रीडम इंडेक्स हो या फिर डेमोक्रेसी इंडेक्स हो, हमारी गिरावट इन्हीं कारणों से होती है। और देखिए कोई नई बात नहीं है, बीजेपी के समय हो रहा है, कांग्रेस भी जब भी सत्ता में रही है केंद्र सरकार में, तब आप देखते हैं उपराज्यपाल हो फिर राज्यपालों का दुरुपयोग करती रहती हैं सरकारें। आप देख रहे हैं कई एजेंसियों का भी दुरुपयोग करती रहती हैं, समझ रहे हैं आप लोग। और आगे क्या कह सकते हैं कि संवैधानिकता का मूल सिद्धांत सीमित शक्तियों की अवधारणा को केंद्रित मानता है और इन लोकाचारों को बनाए रखने के लिए सबसे ज्यादा महत्व उन लोगों को दिया जाना चाहिए जो वास्तविक संप्रभु हैं और अपने चुने हुए प्रतिनिधियों के रूप में कार्य करते हैं, क्योंकि उन्हें हिसाब देना होता है। विधायकों को एक तरह से हिसाब देना होता है अगर वो काम नहीं करते हैं तो, समझ रहे हैं आप लोग। तो उनके पास अधिक शक्ति होनी चाहिए, वास्तविक शक्तियां होनी चाहिए। तो यही कहानी है आपकी, ठीक है, इस विधेयक के बारे में। और इन्हीं बातों का ध्यान रखा जा रहा है और इन्हीं का विरोध किया जा रहा है। एक तरह से आप कह सकते हैं कि अब उपराज्यपाल होगा, उपराज्यपाल के बिना कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है। तो आप लोग याद रखिए।